Hey guys, this is Monika Singh and welcome back to our channel. आज आपके लिए Micro Lesson Plan है फिजिकल साइंस का। कुछ लेसन, Micro Lesson Plan पहले भी अपलोड किए गए हैं और दो तीन अभी जैसे इंग्लिश में रह गए हैं वो अपलोड कर दिए जाएंगे जैसा कि आपको ज़रूरत है। हिंदी में कुछ अपलोड पहले कर दिए गए हैं। फिजिकल साइंस का भी आपको अपलोड किया गया है, मैथ बायो किसी का भी है, जो प्लेलिस्ट बनी हुई है आप उसमें देख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। अच्छा देखिए, सबसे पहले आपको पता है कि ये जो स्किल्स हैं वो आपकी पूरे लेसन प्लान में, जैसे मेन लेसन प्लान में आप एक साथ पढ़ाते हैं उसमें बहुत सारी स्किल्स होती हैं, उन्हीं को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है। सात स्किल्स हैं आपके फाइल के अंदर, ठीक है। अलग अलग उनको बताया गया है कि आपको किस तरीके से करनी है। तीन इसमें हेडिंग्स हैं आपकी main, pupil teachers activity, students activity, name of component used. Pupil teachers activity में आप जो क्वेश्चंस या एक्सप्लेनेशन देंगे वो आएगा, बच्चे आंसर दे रहे हैं या रेस्पॉन्स कर रहे हैं वो स्टूडेंट्स एक्टिविटी में आएगा, और जो चीज़ें आप यूज़ कर रहे हैं या जो रिलेट कर पा रही हैं इस स्किल से वो उसके कंपोनेंट हो जाएंगे, ठीक है। और यही वो कंपोनेंट्स हैं, यही वो चीज़ें हैं जो आपको लेसन प्लान में पढ़ाते वक्त या बनाते वक्त ध्यान रखनी होती हैं, जो कि यहाँ पे आपको डिटेल्स में बताई जाती हैं, ठीक है। डिटेल में आपको यहाँ एक्सप्लेन किया जाता है। Micro Lesson Plan का यही मोटिव होता है कि आपकी स्किल्स, आपको स्किल्स के बारे में अच्छे से बताया जाए या समझाया जाए, ठीक है, जिससे आप उसे इम्प्रूव कर पाएँ। और इसके बारे में डिटेल में जानना है तो इसके लिए वीडियो पहले से अवेलेबल है, तो वो आप देख सकते हो, ठीक। देखिए यहाँ सबसे पहले इंट्रोडक्शन स्किल है। इंट्रोडक्शन स्किल में आपको जो इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस होते हैं वही लेने होते हैं। आप जैसे अलग से नहीं बनाना चाहते, आपका लेसन प्लान है, मेन लेसन प्लान में से किसी भी टॉपिक का इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस ले सकते हैं। आप क्वेश्चंस करते हैं, बच्चे उसका आंसर करते हैं, कंपोनेंट यहाँ लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। और लास्ट में क्या है, स्टेटमेंट ऑफ एम, आप जो पढ़ाने वाले हैं वो आ जाएगा। इसके बाद क्वेश्चनिंग स्किल में आप जैसे डेवलपमेंट्री क्वेश्चन कर रहे हैं, ये मैं इसलिए बता रही हूँ रिलेट करके कि आपको पता पड़े कि हाँ आप क्या कहाँ पे कर रहे हैं इन स्किल्स का यूज़। और दूसरा, अगर आप अलग से टॉपिक नहीं लेना चाहते और मेन लेसन प्लान में से अगर आप तैयार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ठीक है। वहीं से क्वेश्चंस और एक्सप्लेनेशन लेके इसमें नोट कर सकते हैं, थोड़े बहुत चेंजेस के साथ में। क्वेश्चनिंग स्किल में हमने कुछ क्वेश्चंस किए, बच्चों ने आंसर किया और हमने कंपोनेंट्स बता दिए कि कैसे यूज़ हुआ है। इसके बाद एक्सप्लेनिंग स्किल है, तो यहाँ आप एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। कुछ स्टेटमेंट ऑफ एम के बाद में हमारा शुरू होता है ना एक्सप्लेनेशन, तो सबसे पहले हम हीट के बारे में बता रहे हैं, तो यहाँ हीट के बारे में हमने बताया, ठीक है। और बच्चों ने ध्यान से सुन रहे हैं, कंपोनेंट इसके लास्ट वाले कॉलम में है, ठीक। इसके बाद में स्टिमुलस वेरिएशन स्किल है, यहाँ आप क्वेश्चन आंसर और एक्सप्लेनेशन साथ में कर सकते हैं या सिर्फ एक्सप्लेनेशन भी कर सकते हैं। इसमें मेनली यही देखा जाता है कि आप कहाँ पॉज ले रहे हैं, कहाँ आप अपनी वॉइस को अप एंड डाउन कर रहे हैं, किस तरीके से आपके बोलने का तरीका है, एक्सप्लेन करने का तरीका है। स्टिमुलस वेरिएशन स्किल में ये सारी चीज़ें आती हैं। तो यहाँ हमने एक्सप्लेन किया है इफेक्ट ऑफ हीट को, तो यहाँ इफेक्ट ऑफ हीट के बारे में बता दिया हमने, ठीक।
समझ के आप लिख लेंगे। स्टूडेंट्स एक्टिविटी होगी कि वो सुन रहे हैं और कंपोनेंट्स ही आ गए, ठीक है। इसके बाद में आपका रेनफोर्समेंट स्किल है। रेनफोर्समेंट स्किल बच्चों को बढ़ावा देने के लिए, उसका मनोबल बढ़ाने के लिए दिया जाता है। तो आप अलग अलग तरीके से जैसे देते हैं, शाबाश बोलकर या फिर मुस्कुराकर, इस तरीके से रेनफोर्समेंट दिया जाता है। तो आपने क्या किया, रेनफोर्समेंट कब देंगे, बच्चा जब कोई काम करके लाएगा या कुछ आंसर करेगा तो कुछ क्वेश्चंस किए और बच्चों ने इसका आंसर किया, ठीक है। इतना ही बस इसमें लिखना है। आप देख लीजिएगा इसके सामने जैसे एक साथ नहीं आया है तो नंबर वन है तो उसका वन होगा, नंबर टू है तो उसका टू आंसर होगा, नंबर थ्री है तो उसका थ्री आंसर है, ठीक है। इतना तो आप देख ही सकते हैं। फिर इलस्ट्रेशन स्किल है, तो इलस्ट्रेशन में आप एग्जांपल्स पर गौर करते हैं कि कितने अच्छे से आप किसी चीज़ को बता पा रहे हैं। तो यहाँ पे एक्सपेरिमेंट को कराते हुए हमने कुछ क्वेश्चंस किया है, बच्चों ने आंसर किया है, उसके बाद हमने कुछ इसके बारे में एक्सप्लेन भी कर दिया है, ठीक, क्योंकि उदाहरण तो तभी देंगे ना जब आप कुछ समझा रहे होंगे। ब्लैक बोर्ड स्किल में मैंने बताया था आपको, आप कुछ भी एक दो क्वेश्चन कर सकते हैं और उसके बाद में यहाँ भी एक्सप्लेन कर, एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ में आपको ब्लैक बोर्ड वर्क दिखाना होता है, ठीक है। तो यहाँ हमने ब्लैक बोर्ड वर्क दिखा दिया। इस तरीके से आप, जैसे मैंने इसके बारे में नहीं लिखा है तो आप डेट मेंशन कर सकते हैं इसके अंदर, सब्जेक्ट टॉपिक, एसिड बेस के बारे में यहाँ थोड़ा लिख सकते हैं, ठीक है, इन पोर्शंस में, ओके। तो ये आपका Micro Lesson Plan हो गया कंप्लीट आपके फिजिकल साइंस का। नेक्स्ट आपको मिल जाएगा <clears throat> तो वो आप देख लीजिएगा, जैसे बायो का चाहिए आपको, ओके। तो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thanks for watching.